नमस्कार, मैं विष्णु शर्मा आप सभी का आपके ही अपने चैनल vishnu_Atp में हार्दिक स्वागत करता हूं। और आप सभी को पता है हमने श्री राम कथा के ऊपर ये जो हमारी सीरीज़ है वो मैंने स्टार्ट किया है, जहां पे इससे पहले हमने बर्थ ऑफ रामा ही हमने ये देखा था, जिसे हमने अच्छे से ट्रांसलेट भी किया था। और यहाँ पे उसका सेकंड कथा कह सकते हैं, स्टोरी कह सकते हैं, ये हम लेकर आए हैं तारका फील्ड। छोटी सी है, देख सकते हैं अब इतनी है, लेकिन इसमें आप देखेंगे अंदर इतने सारे नए नए वर्ड्स हैं जो आपने नहीं सुना होगा, सुने भी होंगे तो बहुत कम सुना होगा, यानी कि बहुत ही यूनिक यूनिक वर्ड्स आपको मिलने वाले हैं, यानी वो आपकी वोकेब है जो वो और अच्छी होने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज की जो कथा है वो है तारका फेल्ड। अब ये फेल्ड अलग चीज़ है, तारका तो नाम है जो राक्षसी थी, जो डेमन थी, उसका नाम तारका। लेकिन ये जो फेल्ड है, ये फेल्ड यानी होता है उसे पतन करना, गिराना, मार गिराना, वध करना, तो ये फेल्ड का इतना मतलब होता है। एक फेल्ड होता है F A I L D वाला, ठीक है, F A I L E D, तो वो फेल्ड यानी क्या होता है, उसका मतलब होता है असफल होना। लेकिन ये वाला फेल्ड यानी गिराया, पतन किया, है ना, इस टाइप से। तो तारका फेल्ड यानी तारका का पतन। अब देखते हैं कैसे क्या हुआ, और बहुत सारे नए नए वर्ड्स यहाँ पे जानने को मिलेंगे, तो लास्ट तक के बने रहेंगे, सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे नए हैं तो। पसंद आए प्लीज लाइक करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। <clears throat> तो देखिए, the four princess being brought up in great love and, ठीक है, यहां पे आपको नया वर्ड यहां पे मिलने वाला है। इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं इंडॉल्जेंस। हम इसे क्या बोलते हैं, इंडॉल्जेंस। इंडॉल्जेंस का मतलब होता है, उसे हम बोल सकते हैं <clears throat> बहुत ज़्यादा लाड प्यार करना, आसक्ति, उसे इंडॉल्जेंस कहते हैं। अब देखते हैं पूरा मीनिंग यहाँ पे कौन कौन सा नया वर्ड हमें मिलता है। The four princess. अब यहाँ पे देखिए बहुत से लोग को यहाँ पे, अ, वो हो रहा होगा, मतलब डाउट हो रहा होगा, प्रिंसेस यानी तो राजकुमारी होती है, ये तो चार राजकुमार थे, तो प्रिंसेस क्यों लिखा हुआ है, हम प्रिंसेस पढ़ क्यों रहे हैं? एक्चुअल में पढ़ तो प्रिंसेस है, वो सही पढ़ रहे हैं, क्योंकि भाई देखिए सी एस तो सेस, प्रिंसेस, इसका मतलब होता है राजकुमार, ये प्रिंस का प्लूरल है। देखिए प्रिंस यहां तक कंप्लीट हो गया, उसमें एस जोड़ दिए तो प्रिंस, तो ये प्रिंसेस, इसका मतलब होता है एक से ज्यादा राजकुमार हैं, यानी कि भाई राम, लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न, ये चार, इसलिए प्रिंसेस लिखा गया है। लेकिन जो राजकुमारी वाले प्रिंसेस के स्पेलिंग में क्या होता है पता है, वहां पे केवल एक स्पेलिंग का अंतर आता है, वो है एक एस और लग जाता है। वाली जो प्रिंसेस उसमें एक एस और लग जाएगा प्रिंसेस, तो उसका मतलब होता है राजकुमारिया, मतलब राजकुमारी, ठीक है। और ये प्रिंसेस यानी प्रिंस का प्लूरल है, एक प्रिंस और प्रिंसेस यानी एक से ज्यादा प्रिंस। तो बस ये डबल एस और एस का अंतर, ये थोड़ा सा ध्यान देना होगा, नहीं तो बहुत से लोगों को धोखा हो जाएगा। अब हमें तो पता है कि चार जो राजकुमार थे राजा के, है ना, नाम भी पता है, तो ये प्रिंस प्रिंसेस है, ये राजकुमार चार है, प्लूरल है, और वो प्रिंसेस है ना राजकुमारी। ये जरूरी था ना, तो बहुत से लोगों को डाउट हो सकता है।
क्लियर हो गया, डबल एस वाला राजकुमारी। The four princess being brought up, ठीक है, तो जो चार राजकुमार थे, बीइंग ब्रॉट अप का मतलब क्या था? ब्रॉट अप का मतलब होता है परवरिश, परवरिश करना, पालन पोषण करना। तो पालन पोषण उनका किया गया, कैसे किया गया? इन ग्रेट लव, यानी बहुत ज्यादा प्यार से, ठीक है, बहुत ज्यादा प्यार से। एंड, और आपको इसका मतलब बताया था मैंने, इंडल्जेंस, इसका उच्चारण और इसका मतलब है बहुत ज्यादा प्यार से, आसक्ति से, लाड़ प्यार से, ठीक है, उनका पालन पोषण किया गया। अब, अब इसके आगे देखते हैं क्या हुआ। एज दे ग्रू अप, जैसे ही, एज दे यानी जैसे वे, ग्रू अप यानी बड़े हुए, ग्रो अप का पास्ट ग्रू अप, जैसे वे बड़े हुए, Guru Vasishtha imparted them the knowledge of, अब इसे आगे पढ़ते हैं, गुरु वशिष्ठा, तो ये गुरु वशिष्ठ ऐसे होगा, गुरु वशिष्ठ, उन्होंने क्या किया, उन्होंने देखिए क्या किया, इंपार्टेड। अब यहाँ पे देखिए आपको और एक नया वर्ड मिल रहा है, यहाँ पे मिल रहा है इंपार्टेड। इंपार्टेड का मतलब होता है शिक्षा देना, ठीक है, शिक्षा देने को हम इंपार्टेड बोलते हैं। तो उन्होंने क्या किया, शिक्षा दिया, दे यानी उन्हें, द नॉलेज, नॉलेज यानी होता है ज्ञान, ठीक है, किसका ज्ञान देखिए, ऑफ यानी कि नॉलेज ऑफ पॉलिटिक्स, पॉलिटिक्स यानी राजनीति का ज्ञान दिया, और कॉमा लगा और क्या है, रिलीजन यानी धर्म का ज्ञान दिया, यूज ऑफ आर्म्स, यूज यानी प्रयोग करना, इस्तेमाल करना, ऑफ आर्म, तो आर्म्स यानी क्या होता है, जो हथियार बोलते हैं ना, अस्त्र शस्त्र, उसे आर्म्स कहते हैं, तो हथियारों का उपयोग करने के, करने का ज्ञान दिया, ठीक है। And other subjects in his ashram school, and और अदर सब्जेक्ट्स यानी अन्य विषय, इसके अलावा भी और जो भी विषय थे, है ना, जैसे बहुत सारे होते हैं हमारे में, अर्थशास्त्र होते हैं, बायोलॉजी होती है, तो उसी टाइप से और भी बहुत सारे सब्जेक्ट होते होंगे उनके उस समय, तो उनके भी उन्होंने क्या किया, ज्ञान दिया इन हिज आश्रम यानी अपने आश्रम में, आश्रम स्कूल, ठीक है, आश्रम स्कूल में। फिर क्या हुआ देखिए, the princess pass the final test, तो जो राजकुमार थे पास यानी उन्होंने सफल हो गए, पास कर लिया। फाइनल टेस्ट यानी जो अंतिम, अंतिम जो परीक्षा होती है, फाइनल टेस्ट हमारा जो है जैसे बोलते हैं ना एनुअल एग्जाम, वही फाइनल टेस्ट उन्होंने क्या किया, इन ऑल सब्जेक्ट्स यानी सभी विषय में। अब उनका विषय जैसे मैंने आपको बताया था ना, हथियार का वो करना, ज्ञान बांटना, मतलब ज्ञान की बा-, बार, बारे में बात करना, या किसी का आ, क्या करना चाहिए, क्या बोल सकते हैं उसे हम बोलते हैं ना <clears throat> कि किसी का यानी सही गलत का निर्णय लेना, न्याय करना, तो भाई राजाओं का ये सब काम रहता है। तो वो सब जो परीक्षाएं थी पास कर ली। फिर क्या हुआ, वन डे, एक दिन, the royal sage Vishwamitra arrived in the court of king Dasharatha. तो एक दिन द रॉयल सेज, रॉयल यानी होता है शाही, सेज यानी साधु। अब रॉयल सेज का मतलब राजगुरु है ना, शाही तो अब उर्दू शब्द जैसे हो गया, फारसी जो भी होता है। रॉयल सेज यानी जो राजगुरु, अब इसे सेज यानी बहुत सारा मतलब होता है, ऋषि, साधु, सेज का मतलब होता है। तो जो राजगुरु थे विश्वामित्र, ठीक है, अराइव्ड यानी पहुंचे, in the court, in the court यानी होता है <clears throat> जिसे दरबार बोलते हैं ना, उसे कोर्ट कहा जाता है। ऑफ किंग दशरथा यानी राजा दशरथ के दरबार पहुंचे। कौन? जो राजगुरु विश्वामित्र थे। फिर क्या हुआ देखिए, he was seated with due respect, he was seated तो उन्हें बैठाया गया, विथ ड्यू रिस्पेक्ट यानी, अ, हम बोल सकते हैं इसे बहुत सम्मान के साथ, ड्यू रिस्पेक्ट यानी सम्मान के साथ बैठाया गया। Asked the purpose of his visit, asked यानी पूछा गया उनसे, क्या पूछा? द पर्पस, पर्पस यानी क्या होता है? कारण, ठीक है। ऑफ हिज विजिट यानी उसकी विजिट यानी उसका जो भेंट करना, उनका जो मिलना है, उनकी यात्रा का उन्होंने कारण पूछा कि आप क्यों आए हैं, क्यों मिलने आए हैं, ठीक है, रिस्पेक्ट के साथ। फिर क्या हुआ? द सेज रिप्लाइड, तो ऋषि ने उत्तर दिया, किंग राजा, the yajnas we perform in our, अब यहाँ पे देखिए एक और आपको मिलेगा, इसे हम बोलते हैं अबडस। क्या बोलते हैं हम इसे? हम इसे बोलते हैं अबडस। तो अब देखिए अभी अब्स हो गया, अबडस हो गया। अब यहाँ पे इन विल्डरनेस, जैसे वाइल्डरनेस होता है, वाइल्ड होता है, वैसे ही विल्डरनेस पढ़ते हैं। अब ये देखिए नया नया वर्ड आपको मिलेगा, ठीक है, आर, और यहाँ पर और आपको एक मिल रहा है defiled by the demons. Demons भी, डेमंस तो आपने सुना होगा, लेकिन इतने सारे नए नए वर्ड्स हैं, अब इनका मीनिंग देखते हैं। फिर क्या हुआ, उन्होंने कहा कि जो यजनास, यज्ञ, यज, यज्ञ जो आ, आग में आहुति डालते हैं अग्निदेव, वो हो गया परफॉर्म यानी करते हैं, ठीक है। इन आर यानी हमारे, हमारे अबर्ट्स, तो अबर्ट्स मतलब क्या होता है? निवास स्थान, जहां वो निवास करते हैं, ठीक है। इन विल्डरनेस, विल्डरनेस का मतलब होता है जंगल, जंगल में जो हम निवास करते हैं। आर आर डिफाइल्ड, डिफाइल्ड यानी उसे क्या, क्या करते हैं, अशुद्ध कर देते हैं। भाई जो भी पूजा पाठ करते थे अपनी जगह, तो उसे, अ, जो भी उनका निवास स्थान है जहाँ रहते हैं आश्रम वगैरह में, उसे अशुद्ध कर देते थे। अब कैसे अशुद्ध करेंगे, आपसे पता राक्षस हैं भाई, मांस वगैरह खा के हड्डी वड्डी ये सब फेंक देते होंगे, जो भी है। तो डिफाइल्ड का मतलब अशुद्ध कर देना, अशुद्ध करते हैं। बाय द डेमंस किया जाता है, बाय यानी द्वारा, द डेमंस, डेमंस यानी राक्षसों के द्वारा अशुद्ध किया जाता है। We want your son Rama to come to our rescue. अब देखिए ये रेस्क्यू भी आप सभी को पता है। वी वांट, हम चाहते हैं, योर सन आपके बेटे को, राम को, टू कम यानी लाने के लिए, ठीक है, टू आर यानी हमारे, रेस्क्यू, रेस्क्यू आपने सुना होगा कि भाई आर्मी, आर्मी रेस्क्यू आपने बहुत ज़्यादा सुना होगा। तो रेस्क्यू यानी क्या होता है, बचाव कार्य या फिर उद्धार करना, तो उसे रेस्क्यू कहते हैं। तो हमारा जो बचाव है, हमारा उद्धार के लिए हम राम को क्या करना चाहते हैं, उन्हें ले आना चाहते हैं। किंग दशरथा सेड, राजा दशरथ ने कहा, ओ सेज, हे ऋषि, Rama is a child yet, Ram is यानी है अ चाइल्ड येट यानी अभी, राम अभी बच्चा है।
I will come with you, मैं आऊंगा, कम यानी आना है ना, तो विल के साथ यूज हुआ तो गागी के फ्यूचर टेंस, विथ यू यानी तुम्हारे साथ, विथ यानी साथ। I will come with you, मैं आपके साथ आऊंगा। टू स्ले द डेमंस, अब ये स्ले भी मिल गया आपको नया वर्ड। स्ले का मतलब होता है वध करना, किसी को मार गिराना, वध करना, हत्या करना, स्ले कहते हैं। मैं वध करूंगा द डेमंस, राक्षसों का मैं वध कर दूंगा, भाई मैं भी तो राजा हूं, मैं भी पावर है मेरे पास, तो मैं वध कर दूंगा, वो अभी बच्चा उसे मत ले जाइए। नो किंग, नहीं राजा। वी वांट रामा, हमें राम चाहिए। विश्वामित्र, ठीक है, विश्वामित्र ने क्या किया, उन्होंने यहाँ पे इंसिस्टेड, इंसिस्टेड, ये बहुत से लोगों को पता भी होगा, इंसिस्ट, सॉरी, इंसिस्टेड का मतलब होता है, दो मतलब होता है, एक आपका होता है आग्रह करना कि भाई जाने दीजिए, एक बोलता है हट करना, जिद करना, तो उसे हम इंसिस्टेड कहते हैं। हट करना, जिद करना, नहीं मुझे ले जाना ही है, उसे इंसिस्टेड। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। King Dasharatha sent Rama with Lakshmana to help Vishwamitra. राजा दशरथ ने सेंट यानी भेजा, देखिए सेंड यानी भेजना, अगर डी होता तो प्रेजेंट टेंस का सेंटेंस हो जाता भेजा, ए, मतलब भेजना, ठीक है, लेकिन सेंट यानी पास्ट टेंस हो गया तो डी और टी का अंतर यहाँ पे। सेंट यानी भेजा, किसे भेजा, राम को, विथ यानी साथ में, लक्ष्मण, लक्ष्मण के साथ राम को भेजा, टू हेल्प यानी सहायता करने के लिए, मदद करने के लिए विश्वामित्र की, ठीक है। व्हेन जब गुरु वशिष्ठा, गुरु वशिष्ठ ने, ठीक है, उन्होंने क्या किया, इंटरसीडेड, इंटरसीडेड, अभी इसे इंटरसीडेड ऐसे भी पढ़ सकते हैं, लेकिन मैंने उसको उच्चारण देखा तो इंटरसीडेड ऐसे आया, लेकिन देखिए आप ऐसे पढ़ेंगे तो क्या हो रहा है, इंटरसीडेड इस टाइप से उच्चारण हो रहा है, लेकिन इसका उच्चारण मैंने देखा तो ये है क्या है आपका इंटरसीडेड, क्योंकि भाई मैं कोई भी नया वर्ड होता है तो बहुत सारे वर्ड मुझे भी नहीं पता है, तो मैं क्या करता हूँ उसे सर्च करता हूँ, उसका प्रोनाउंसिएशन देखता हूँ ताकि आपको सही जानकारी मिल सके। नहीं तो भाई मैं जो पढ़ूंगा आप उसे ही सही मानेंगे, जिन्हें नहीं आता है, हाँ सर ने बताया सही है, तो भाई ये धोखे वाला काम बिल्कुल नहीं होना चाहिए। नहीं पता है तो कोई इसमें शर्म वाली बात नहीं है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है, बिल्कुल हम भी अभी सीख रहे हैं। हमने सर्च किया, यहाँ पे, यहाँ पे क्या आया, इंटरसीडेट, तो इसका मतलब होता है मध्यस्थता, ठीक है, मध्यस्थता यानी जो बीच में कोई दो लोग के बीच में दोनों का सु-, सुलह करवाते हैं ना, तो उन्होंने मध्यस्थता की, किनकी, अ, वशिष्ठ, गुरु वशिष्ठ की और सॉरी विश्वामित्र की, अ, विश्वामित्र की और राजा दशरथ के बीच में वशिष्ठ ऋषि ने, ठीक है, उन्होंने क्या किया, in favour of the sage, favour, favour यानी पक्ष में, ऑफ द सेज, उस साधु के, किनके, जो विश्वामित्र जो चाहते थे ले जाने की, तो उनका पक्ष लिया कि हाँ भाई इनको ले जाने दीजिए तभी तो ये सीखेंगे, तो उसे हम मध्यस्थता कहते हैं, ठीक है। ये भी नया आपको मिला वर्ड। इन द फॉरेस्ट, जंगल में, राम लक्ष्मणा, रामा लक्ष्मण, राम लक्ष्मण ने क्या किया, डुओ फर्स्ट लेड तारका, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया, दोनों ने, डुओ ने दोनों ने फर्स्ट लेड तारका, तो जो स्ले पढ़े थे हमने, स्ले, देखिए स्ले यानी वध करना और स्लेड यानी वध किया, तो इसका पास्ट टेंस स्लेड हो गया, वध किया, तारका का वध कर दिया, हत्या कर दी, मार दिया। लेकिन हम जब रामायण में आते हैं तो वध कर देना ऐसे, ठीक है हिंदी में। फिर देखिए देन तब सुबाहु वॉज किल्ड, सुबाहु को मारा गया, सुबाहु मारा गया, तारका का वध किया, देखिए तारका का वध किया, सुबाहु मारा गया। और फिर क्या हुआ, मारीच, इसे मारीच है ना, got arrowed away into the sea. Got arrowed यानी उसे क्या हुआ, एरोड यानी होता है तीर मारना, तीर चलाना, तो उसे तीर मारा गया और कहाँ, अवे इनटू द सी यानी समुद्र में, ठीक है। तीर जब उस पर चलाए तो वो कहाँ चला गया, समुद्र में चला गया, यानी तीर से उन्हें समुद्र भेज दिया गया। तो भाई यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टोरी इतनी छोटी सी थी, लेकिन हमें कितने सारे न्यू न्यू वर्ड्स हमको यहाँ पे जानने को मिला। तो तारका का वध कैसे किया भगवान ने, यहाँ पे पूरी स्टोरी आपको पता चला क्यों उन्हें तारका का वध करना पड़ा, क्योंकि ऋषि वहाँ पे आए थे विश्वामित्र, उन्होंने ऐसे ऐसे कहा और आप सबको स्टोरी पता है। तो देखिए कितना सारा ब्रॉटअप पता चला, परवरिश करना जिसे हम बोलते हैं, ठीक है, ये पता चला, फील्ड यानी पतन करना, प्रिंसेस का मैंने आपको बताया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको इंडल्जेंस का पता चला, लाड प्यार करना, आसक्ति हो जाना। उसके बाद ग्रू अप तो ठीक है पता था आपको, इम्पार्टेड पता चला, शिक्षा देना, और ये सब का मीनिंग तो बहुत सारा पता ही था आपको। उसके बाद हमें क्या पता चला यहाँ पे, रॉयल सेज भी आपको पता था। और यहाँ पे देखते जो जो मेन वर्ड है उससे आपको बता रहा हूँ मैं कि कौन कौन सा हमें नई नई जानकारी मिली, पर्पस यानी कारण ये भी आपको पता ही होगा। उसी प्रकार से हाँ हमें यहाँ पे मिला अबर्ड्स मिला, निवास, ठीक है, और ये भी मिला हमको विल्डरनेस यानी जंगल में, ठीक है, और ये भी मिला हमें डिफाइल्ड यानी अशुद्ध करना, गंदा करना, उस ये मिला। उसके अलावा हमें यहाँ पे रेस्क्यू, ये तो आपको पता था लेकिन ये भी नया वर्ड है समझ लीजिए। और उसके अलावा हमें और कौन से नया, ये स्ले मिला, वध करना, ठीक है। उसके बाद ये आपको मिला, इसका मतलब क्या होता है, जिद करना। और हमें एक वर्ड और मिला यहाँ पे, ये हमको मिला जिसे मैंने बताया इंसर सॉरी इनरेसिडेंट, और इसके अलावा फेवर पक्ष लेना। तो देखिए कितने सारे हमें नए नए वर्ड यहाँ पे हमें जानने को मिले। तो भाई इस प्रकार की स्टोरी जब लाते हैं, और ख़ास तौर पे ये जो राम कथा की मैंने ये जो बुक है मेरे पास, कॉमिक्स है समझ लीजिए एक हिसाब से, तो देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो बहुत अच्छी अच्छी यहाँ पे इंग्लिश के नए नए वर्ड्स का यूज़ किया गया है। स्टोरी छोटी है लेकिन बहुत सारे आपको नए नए वर्ड्स की जानकारी मिलेगी। और ऐसे ही आगे देखिए अहिल्या है ना, रिडीम्स, इसके अलावा परशुराम, ठीक है। यहाँ पे देखिए बो ब्रोकन यानी धनुष को तोड़ना, कैसे तोड़े, क्या क्या स्टोरी है, बहुत अच्छी अच्छी स्टोरीज है, यानी कि ये तो कथाएं हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कैसे कैसे रामा वेट्स, राम भगवान की जो विवाह हुआ, शादी हुई, ये सब के बारे में देखिए कितने अच्छे अच्छे आपको नए नए वर्ड्स मिलने वाले हैं। तो ये सीरीज़ भी मैं हमेशा लेकर आता रहूँगा। तो थोड़ी भी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।